How's that?
नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Chak de Cricket. कोरोना से खिलाड़ियों और स्टाफ की सुरक्षा के लिए क्रिकेट पिछले काफी समय से स्थगित है, लेकिन एक बड़ी खबर यह आ रही है कि पड़ोसी Bangladesh cricket team के एक कोच Ashikur रहमान कोरोना से संक्रमित हो गए हैं और वे अब अस्पताल में भर्ती हैं। अशिकुर रहमान ने अपने कोरोना संक्रमित होने की जानकारी स्वयं एक वेबसाइट को दी है। अपने संक्रमित होने पर बात करते हुए उन्होंने बताया कि पहले वे समझ नहीं पाए कि उनके साथ क्या हो रहा है। उन्हें पहले लगा कि उनके टॉन्सिल में सूजन आ गई है, लेकिन इसके बाद उन्हें तेज बुखार आने लगा और फिर सीने में दर्द शुरू हो गया, जिसके बाद वे चिकित्सक के पास गए। डॉक्टर ने कोरोना के लक्षण देख कोरोना का टेस्ट किया, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उसके बाद से ही वे अस्पताल में भर्ती हैं। हालांकि अभी उनकी हालत ठीक बताई जा रही है। Ashikurrahman अभी बांग्लादेश टीम के डेवलपमेंट कोच हैं। इसके पहले वे बांग्लादेश महिला क्रिकेट टीम के भी सहायक कोच रह चुके हैं। तेज गेंदबाज रहे Ashikur रहमान 2002 अंडर 19 विश्व कप में बांग्लादेश टीम के सदस्य थे। हालांकि वे कभी भी बांग्लादेश की सीनियर टीम में जगह नहीं बना पाए। उन्होंने 15 प्रथम श्रेणी मैच और 18 लिस्ट ए के मैच खेले हैं। आपको बता दूं कि दुनिया भर को प्रभावित कर चुके कोरोना से बांग्लादेश भी प्रभावित है। 26 मार्च से ही बांग्लादेश में सामान्य अवकाश घोषित है, जो समय-समय पर बढ़ाया जा रहा है। इसके बावजूद भी बांग्लादेश में 16,000 लोग इस कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं और प्रतिदिन इसमें लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बांग्लादेश ने अपने आखिरी सीरीज जिम्बाब्वे के खिलाफ खेली थी। जिम्बाब्वे की टीम एक टेस्ट मैच सीरीज, 3 मैचों की वनडे सीरीज और 2 मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए बांग्लादेश आई थी। बांग्लादेश ने सभी मैचों में जिम्बाब्वे का सुपड़ा साफ कर दिया था। बांग्लादेश ने लॉकडाउन से पहले अपना आखिरी मैच 11 मार्च को खेला था। बांग्लादेश को अब 11 जून से ऑस्ट्रेलिया से 2 टेस्ट मैचों की सीरीज खेलनी है। 3 साल बाद ऑस्ट्रेलिया टेस्ट मैच सीरीज के लिए बांग्लादेश का दौरा करने वाली थी, लेकिन लगता नहीं है कि यह दौरा अभी हो पाएगा, क्योंकि बांग्लादेश में कोरोना का प्रभाव बढ़ता ही जा रहा है। यहां तक कि खुद उनके कोच भी संक्रमित हो चुके हैं। ऐसे में इस सीरीज का स्थगित होना लगभग तय नजर आ रहा है। आप देख रहे हैं Chak de Cricket. क्रिकेट से जुड़ी जानकारी और अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें। धन्यवाद।